नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का आपके YouTube channel MSKBMINSTITUTE में फिर से स्वागत है। देखिए आज हम लोग ऑर्गेनिक chemistry का एक बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन पढ़ने जा रहे हैं, जिसको हम लोग बोलेंगे Nucleophilic Substitution Reaction. ठीक है, क्या पढ़ने जा रहे हैं? Nucleophilic Substitution Reaction. तो देखिए ये सब जो जितना भी रिएक्शन है ये सब अल्काइल हैलाइड के द्वारा शो किया जाता है। Reaction on by alkyl halide दो तरह का होता है, एक होता है Nucleophilic Substitution Reaction और एक होता है एलिमिनेशन रिएक्शन। तो आज हम लोग इसमें पढ़ेंगे Nucleophilic Substitution Reaction. जैसा कि आपको नाम बता रहा होगा कि एक न्यूक्लियोफाइल क्या करेगा, दूसरे को सब्स्टिट्यूट कर देगा, मतलब उसके जगह पे लग जाएगा, इसलिए हम लोग इसे क्या बोलते हैं, Nucleophilic Substitution Reaction. तो देखिए वैसा ही लिखा गया, when a nucleophile substitute another nucleophile, एक न्यूक्लियोफाइल दूसरे न्यूक्लियोफाइल को क्या करेगा, सब्स्टिट्यूट कर देगा। मतलब बेसिक की बात है, जो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल होगा वो वीक न्यूक्लियोफाइल को हटा देगा। ठीक है, तो वैसा रिएक्शन को हम लोग क्या करेंगे, न्यूक्लियोफाइल Nucleophilic Substitution Reaction बोलेंगे। तो इसमें बहुत सारा Nucleophilic Substitution Reaction होता है हम लोग के पास, S N two mechanism, S N one mechanism, S N two dash mechanism, S N one dash mechanism, S N I mechanism, S N I dash mechanism, इस तरह का बहुत सारा मैकेनिज्म है। लेकिन आज हम लोग सिर्फ एस एन टू मैकेनिज्म पे डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसा कि इसका नाम है एस एन टू मैकेनिज्म, इससे ही आपको बहुत सारा चीज मिल जाएगा। ये जो टू लिखा हुआ है ये इसका मॉलिक्यूलरिटी है। क्या है इसका? मॉलिक्यूलरिटी। तो इसका मॉलिक्यूलरिटी कितना हुआ, टू, इसलिए इसको क्या बोलते हैं हम लोग, बाय मॉलिक्यूलर। क्या बोलते हैं हम, बाय मॉलिक्यूलर। यहाँ पे एन जो लिखा लिया लिखा गया वो लिखा गया न्यूक्लियोफाइल के लिए, तो बाय मॉलिक्यूलर न्यूक्लियोफाइल एस लिखा गया सब्स्टिट्यूशन के लिए, तो इसका नाम हो गया एस एन टू मैकेनिज्म का आपके पास बायमोलिकुलर Nucleophile Substitution मैकेनिज्म। ठीक है, तो अभी हम लोग इसी के बारे में डिस्कस करेंगे कि ये क्या होता है। तो यहाँ पे देखिए आपको एक नया वर्ड मिला होगा, मॉलिक्यूलरिटी क्या होता है। तो मॉलिक्यूलरिटी के बारे में हम लोग जानते हैं पहले, तो देखिए उसको समझाते हैं कि मॉलिक्यूलरिटी क्या होता है। तो देखिए मॉलिक्यूलरिटी क्या होता है, मॉलिक्यूलरिटी का मतलब होता है number of reactants in rate determining step. कितना रिएक्टेंट्स रेट डिटरमाइनिंग स्टेप में पार्टिसिपेट कर रहा है। मैं रेट डिटरमाइनिंग स्टेप को आरडीएस लिख दूंगा तो आपको समझना चाहिए कि आरडीएस का मतलब रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है। तो देखिए एस एन टू मैकेनिज्म में कहने का मतलब है कि देखिए इसका रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है, तो इसमें कौन कौन पार्टिसिपेट कर रहा है। देखिए एक मॉलिक्यूल्स और एक दूसरा मॉलिक्यूल्स, दो मॉलिक्यूल्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं इस रिएक्शन में, इसलिए इसका नाम क्या होगा, बायमोलिक्यूलर। इसलिए यहाँ पे टू लिखा गया है। ये आपको पता चल गया कि इसका मॉलिक्यूलर कितना, मॉलिक्यूलरिटी कितना है, दो है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कितना रिएक्टेंट्स भाग ले रहे हैं, दो रिएक्टेंट्स भाग ले रहे हैं, एक रिएक्टेंट और एक दूसरा रिएक्टेंट। देखिए यहाँ पे क्या हुआ, इसको Nucleophilic Substitution क्यों बोल रहे हैं। देखिए ओ एच माइनस जो न्यूक्लियोफाइल था उसने क्या किया, ये जो सी एल था इस न्यूक्लियोफाइल को हटा दिया और इस सी एल को हटा दिया और खुद वहां पे जाके लग गया। तो देखिए खुद वहां पे यदि जाके लग गया तो खुद कितना क्या बन गया हमारे पास, C H three O H plus C L minus. तो इसी चीज को हम लोग समझेंगे मैकेनिज्म के द्वारा। तो देखिए इस मैकेनिज्म पे आप ध्यान दीजिएगा।
बहुत इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म है और बहुत अच्छा लगेगा आप लोग को इस मैकेनिज्म को। देखिए हम समझाते हैं। एक बार की बात है, क्या हुआ कि मैं बगीचे में टहल रहा था, तो उसी समय क्या दिखा कि आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे यहाँ पे जो कार्बन है उसके साथ और चार लोग थे, एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन, मतलब एक कार्बन के साथ तीन हाइड्रोजन और क्लोरीन, टोटल पांच लोग एक पार्क में टहल रहे थे। मैं भी उसी पार्क में टहल रहा था। उसमें से क्या है, क्लोरीन जो था वो बहुत शरारती था, मतलब क्लोरीन थोड़ा सा बदमाशी करते रहता था हमेशा। तो उसने क्या किया, उसने पार्क में चलते चलते मुझे धक्का दे दिया। मुझे जैसे धक्का दिया मैं गिर गया। तो मैं अकेला था, वो लोग पांच लोग थे, तो मैंने उसे उस समय कुछ नहीं बोला, लेकिन जैसे मेरा थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन हो गया तो मैंने उसे कहा कि एक क्लोरीन मैं तुझे इस जगह से हटा दूंगा, तुम्हें तुम्हारे जगह से मैं हटा दूंगा। तो मैं गया तुरंत, मैंने एक सीरियल किलर को कॉल किया जिसका नाम है ओ एच माइनस, ठीक है। सीरियल किलर को कॉल किया ओ एच माइनस को मैंने, तो ओ एच माइनस बोला कि मैं ये काम कर दूंगा, मेरे लिए तो ये बाएं हाथ का खेल है, मैं एक बहुत स्ट्रांग न्यूक्लियोफाइल हूँ। आप ध्यान दीजिएगा, मैं उस वर्ड को यहाँ ध्यान आज बताते जाऊंगा, आप लोग सिर्फ कहानी मत समझिएगा। ओ एच माइनस बोला कि मैं एक बहुत स्ट्रांग न्यूक्लियोफाइल हूँ, मैं बहुत सारे न्यूक्लियोफाइल को उसको उसके जगह से हटा चुका हूँ, ये मेरा रिकॉर्ड है। तो मैंने सीरियल किलर ओ एच माइनस को कॉल किया। तो देखिए अब ओ एच माइनस क्या बोला कि मुझे कुछ एडवांस चाहिए इसको हटाने के लिए, तो मैंने उसे कुछ एडवांस दे दिया। और मैंने चालाकी से क्या किया कि मुझे अपने दुश्मन जो सी एल माइनस है उसे हटते हुए देखना था, तो मैंने कुछ चालाकी से क्या किया, ओ एच माइनस के शर्ट में मैंने एक कैमरा लगा दिया कि मुझे देखना था कि ये सी एल माइनस हटता कैसे है। तो मैं क्या देखता हूँ कि ओ एच माइनस जो है, तो ओ एच माइनस जो है उसको इसको हटाना चाहिए, इधर जाना चाहिए इसको हटाने के लिए, लेकिन मैं क्या देखता हूँ कि ओ एच माइनस इधर ना जाके इस सी एल माइनस को हटाने के ना जाके वो एयरपोर्ट से, मतलब जहां से जा, जा रहा था वहां से भाग रहा था, पीछे पीछे जा रहा था, भाग रहा था, इस तरह करके। मैंने तुरंत ओ एच माइनस को कॉल किया, क्या ओ एच माइनस तुम यहाँ पे सीरियल किलर बन के सी एल माइनस को हटाने जा रहे हो, लेकिन तुम इधर से तो जा ही नहीं रहे हो, तुम तो पीछे से लग रहा हो कि भाग रहे हो। तो उसने कहा सर रुकिए, ओ एच माइनस ने मुझे बोला कि आप देखिए मैं कैसे इसको हटाता हूँ। देखिए आप यहाँ पे समझिए कि ये सी एल माइनस और ये ओ एच माइनस इधर से क्यों नहीं अप्रोच किया इसको, इधर से इसलिए अप्रोच नहीं किया क्योंकि ओ एच माइनस इसके पास क्या है, नेगेटिव चार्ज, और आपको पता है कि कार्बन और क्लोरीन में कार्बन के पास डेल पॉजिटिव होगा, क्लोरीन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है तो उस पर डेल नेगेटिव होगा। तो इधर से यदि जाता है तो नेगेटिव और नेगेटिव में क्या होगा, रिपल्सन, इसलिए वो बोला हम इधर से नहीं जा सकते हैं सर, आप देखिए मैं क्या करता हूँ। ओ एच माइनस ने क्या किया, जस्ट पीछे से जाना स्टार्ट किया, और ओ एच माइनस ने क्या किया, इस कार्बन का जो एंटी बॉन्डिंग था, जैसा कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे रेड कलर से जो मैंने बनाया है, तो उस कार्बन के एंटी बॉन्डिंग को, मतलब कार्बन के कान में वो बोलना स्टार्ट किया कि ये सी एल माइनस जो है वो तुम्हारे लिए सही नहीं है, Cl माइनस बहुत शरारती हो चुका है, तुम Cl मतलब उसका कान भरना स्टार्ट कर दिया बेसिकली। अब बेसिकली समझिएगा तो इसके एंटी बॉन्डिंग में वो इलेक्ट्रॉन देना स्टार्ट कर दिया। इसके एंटी बॉन्डिंग में क्या करना स्टार्ट कर दिया, OH माइनस इलेक्ट्रॉन देना स्टार्ट कर दिया। अब जैसे कार्बन को OH माइनस मिलना स्टार्ट हुआ, इस डेल नेगेटिव को इसको क्या किया, इस जगह से इसने हटा दिया। और जैसे ही हटाया हमारे पास देखिए ये प्रोडक्ट बन गया, OH एक इन्वर्सन प्रोडक्ट के साथ आ गया और प्लस Cl माइनस के साथ आ गया। तो देखिए रेट डिटरमाइनिंग स्टेप में क्या क्या हुआ हम उसे समझते हैं। देखिए कार्बन मैक्सिमम कितना बॉन्ड बना सकते हैं, चार बॉन्ड, लेकिन ये रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है तो इसको हम लोग समझते हैं। देखिए तीन हाइड्रोजन तो था उसके पास, एक दो, देखिए एक, एक भेज और एक डैश में था, तो कार्बन हो गया तीन हाइड्रोजन के साथ। अब यहाँ पे हमारे पास कार्बन का जो बॉन्डिंग था, तो देखिए कार्बन जो बॉन्ड बनाया हुआ था वो किसे बनाया हुआ था, Cl के साथ बनाया हुआ था। इसके एंटी बॉन्डिंग में क्या किया, OH ने, OH के पास बहुत सारा इलेक्ट्रॉन था तो वो नेगेटिव चार्ज देना स्टार्ट किया। जैसे वो नेगेटिव चार्ज देना स्टार्ट किया, ये कार्बन के पास इससे ये बॉन्ड, कार्बन मैक्सिमम कितना बॉन्ड बना सकता है, जैसा कि हम आप लोग जानते हैं कार्बन हमेशा चार ही बॉन्ड बना सकता है। तो जैसे OH माइनस देना स्टार्ट किया, ये Cl माइनस क्या हो रहा होगा, तो देखिए आप इस सबको समझिए, ये जो OH माइनस का बॉन्ड है ये बन रहा होगा और ये क्या हो रहा होगा, टूट रहा होगा। ये बॉन्ड क्या हो रहा होगा, टूट रहा होगा, टूट रहा होगा यहाँ से, और ये बॉन्ड क्या हो रहा होगा, जुट रहा होगा। तो कुछ समय के बाद क्या होगा कि OH माइनस जब सारा इलेक्ट्रॉन दे देता है तो ये Cl माइनस इस इलेक्ट्रॉन को लेकर बाहर आ जाता है और यहाँ पे बन जाता है हमारे पास ये प्रोडक्ट। तो आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, OH को Cl इधर था हमारे पास, तो OH को हमने इधर बनाया, ऐसा इसलिए क्योंकि आप ध्यान दीजिए तो यहाँ पे ये एंटी बॉन्डिंग पे इसको इलेक्ट्रॉन दे रहा था, एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन दे रहा है, इसका मतलब बैक साइड से अटैक हुआ है, तो हमें कैसा प्रोडक्ट मिलेगा, इन्वर्जन प्रोडक्ट मिलेगा। कैसा प्रोडक्ट मिलेगा, इन्वर्जन प्रोडक्ट मिलेगा। आप ये ध्यान रखिएगा, यहाँ पे बैक साइड से अटैक हुआ है तो हमें कैसा प्रोडक्ट मिलेगा, इन्वर्जन प्रोडक्ट मिलेगा, ठीक है। और देखिए Cl माइनस बाहर हो गया, तो यहाँ पे क्या हुआ, एक न्यूक्लियोफाइल ने दूसरे न्यूक्लियोफाइल को अटैक कर दिया। इस तरह OH माइनस जो सीरियल किलर था उसने मेरा काम कर दिया। क्या किया उसने, एंटी बॉन्डिंग पे उसको इलेक्ट्रॉन देना स्टार्ट किया। एंटी बॉन्डिंग से जैसे इलेक्ट्रॉन मिला कार्बन को, कार्बन ने धीरे धीरे क्या किया, Cl माइनस को हटा दिया उसके जगह से। आपको ये समझ में आया कि OH माइनस इधर से क्यों अटैक नहीं किया डायरेक्टली, क्योंकि इसके पास भी नेगेटिव चार्ज था और इसके पास भी नेगेटिव चार्ज था, दोनों नेगेटिव चार्ज में क्या हो सकते थे, रिपल्सन हो सकते थे, इसलिए उसने OH माइनस ने पीछे से अटैक करना जरूरी और सही समझा, जिससे कि उसको भी नुकसान ना हो। मतलब आप एक तरह से इसे समझ सकते हैं कि OH माइनस के पास AK47 था तो Cl माइनस के पास भी देसी कट्टा था, तो उससे कुछ नुकसान हो सकता था। इसके पास फुल नेगेटिव चार्ज था, लेकिन इसके पास भी था कुछ नेगेटिव चार्ज, तो OH माइनस रिस्क नहीं लेना चाहता था, इसलिए उसने एंटी बॉन्डिंग से अटैक किया। इधर से उसको कोई टेंशन नहीं, वो अकेले गया, एंटी बॉन्डिंग में उसको इलेक्ट्रॉन दिया और इसके साथ ही उस वो क्लोरीन को क्या कर दिया, बाहर कर दिया। अब यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, हम लोग केमिकल काइनेटिक्स में रेट एक्सप्रेशन लिखने सीखते हैं, rate of S N two mechanism. तो रेट एक्सप्रेशन यहाँ पे क्या होगा, एक कांस्टेंट होगा एस एन टू का, और कौन कौन सा पार्टिसिपेंट्स भाग लिया, मतलब मोलिकुलरिटी कौन कौन सा मॉलिक्यूल्स। तो पहला आर एक्स, देखिए आर एक्स कहने का मतलब है ये पूरा आर था और ये जो सी एल था उसको हम लोग एक्स बोल रहे हैं, प्लस ओ एच माइनस जो था वो एक न्यूक्लियोफाइल था। तो देखिए ओ एच माइनस एक न्यूक्लियोफाइल था, तो देखिए न्यूक्लियोफाइल हो गया। अब यहाँ से आप ध्यान दीजिए तो मोलिकुलरिटी हम लोग क्या बोले थे कि रेट डिटरमाइनिंग स्टेप में कितना पार्टिसिपेट कर रहा है, तो आर एक्स एक मॉलिक्यूल्स था और एक ओ एच माइनस मेरा मॉलिक्यूल्स था, तो हमारे पास दो मॉलिक्यूल्स हो गए। इसकी ऑर्डर की यदि हम बात करें तो ऑर्डर कैसे निकालते हैं, रेट यदि दिया हुआ है तो रेट एक्सप्रेशन हम लोग क्या करेंगे, वन और वन को ऐड कर देंगे तो हमारे पास ऑर्डर कितना हो जाएगा, टू ऑर्डर हो जाएगा। अब इससे रिलेटेड हम लोग कुछ बात देख लेते हैं। देखिए सबसे पहला तो ये मैकेनिज्म एक ही स्टेप में हुआ, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप सिर्फ हुआ और एक ही स्टेप में हमारा प्रोडक्ट बन गया, तो इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, वन स्टेप मैकेनिज्म। इसमें कोई कार्बोकेटाइन नहीं बना तो हम लोग क्या बोलेंगे, नो कार्बोकेटाइन इंटरमीडिएट। अब कार्बोकेटाइन बना नहीं तो हमको रीअरेंज करने का कोई प्रॉब्लम है नहीं, तो हम लोग क्या बोलेंगे, नो रीअरेंजमेंट पॉसिबल। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए जो जो मैंने कहा उसको मैं बता देता हूँ। पहला वन स्टेप मैकेनिज्म, दूसरा नो कार्बोकेटाइन इंटरमीडिएट्स, तो कार्बोकेटाइन नहीं बना तो नो रीअरेंजमेंट्स। अब आप ध्यान दीजिए कि ये रिएक्टेंट से मेरा प्रोडक्ट बन रहा है, इसका मतलब कि प्रोडक्ट जो होगा वो ज़्यादा स्टेबल रहा होगा मेरे पास, तो इसलिए पोटेंशियल एनर्जी डायग्राम को देखिए मैंने यहाँ पे बनाया है। पोटेंशियल एनर्जी डायग्राम यहाँ पे हम लोग का है प्रोग्रेस ऑफ रिएक्टेंट। देखिए यहाँ पे हमारा रिएक्टेंट था और इधर आ गया हमारे पास प्रोडक्ट, तो देखिए उसका एनर्जी कम है, इसका मतलब एनर्जी क्या हुआ एक तरह से रिलीज हुआ, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। देखिए यहाँ पे जस्ट एक बार ये ऊपर उठा हुआ है, मतलब जस्ट यहाँ पे एक आरडीएस बना, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप जिसको हम लोग बोलते हैं, जस्ट उसके बाद तुरंत प्रोडक्ट बन गया, रिएक्टेंट से तुरंत क्या बन गया, प्रोडक्ट। आप देख ही रहे होंगे ये रिएक्टेंट था हमारे पास और जस्ट इससे क्या बन गया, हमारा प्रोडक्ट बन गया। ठीक है, तो इस तरह से था हमारे पास, तो वही चीज लिखा हुआ है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो गया, एनर्जी रिलीज हुआ। आप यहाँ पे देखिए ट्रांजिशन स्टेट्स में तो कार्बन एक OH माइनस का बॉन्ड जुट रहा होगा और ये बॉन्ड क्या हो रहा होगा, टूट रहा होगा, Cl माइनस का बॉन्ड क्या हो रहा होगा, टूट रहा होगा। लेकिन एक रेट डिटरमाइनिंग स्टेप में एक समय ऐसा रहा होगा कि तीन बॉन्ड तो हुआ है उसके पास एग्जैक्टली तीन हाइड्रोजन के साथ, एक OH माइनस के साथ बन रहा होगा, Cl माइनस के साथ टूट रहा होगा। तो एक साथ हम क्या बोल सकते हैं, कार्बन पेंटावेलेंट के साथ एग्जिस्ट कर रहा था। तो pentavalent carbon transition state, carbon किसके साथ था, पेंटावेलेंट ट्रांजिशन स्टेट के साथ था। अब transition state contain anionic character, ये ऐसा क्यों बोला जा रहा है, क्योंकि आप देखिए ट्रांजिशन स्टेट में तो OH माइनस है उसके पास और Cl माइनस है, तो वो कैसा कैरेक्टर कर रहा है, नेगेटिव साइन रख रहा है, मतलब एनायंस को रख रहा है, तो इसलिए यहाँ पे लिखा गया है transition state contain anionic कैरेक्टर्स। उसके बाद यदि हम लोग बात करें तो हम लोग पहले ही बता चुके हैं कि OH माइनस किधर से अटैक करता है, इस पे एंटी बॉन्डिंग से इसका अटैक करता है। कार्बन और क्लोरीन का जो बॉन्ड बना हुआ है उसके एंटी बॉन्डिंग में अटैक करता है OH माइनस। तो हम लोग इसलिए यहाँ पे लिखे हैं इसको, अब कंफर्म याद रखिएगा, strictly back side attack takes place, strictly back side attack takes place. तो इस तरह से था हम लोग का S N two mechanism. S N two mechanism के बारे में आप लोग को बहुत कुछ पता चल गया, इसका मोलिकुलरिटी 2 है, ऑर्डर 2 है, ये मैकेनिज्म किस तरह से होता है, एक न्यूक्लियोफाइल दूसरे न्यूक्लियोफाइल को क्या करता है, उसको उसके जगह से हटा देता है, इसमें कोई कार्बोकैटायन बनता नहीं है, एक स्टेप में मैकेनिज्म होता है, ठीक है। ये था हम लोग का एस एन टू मैकेनिज्म। हम लोग अगले क्लास में देखेंगे, अगले वीडियो में कोई दूसरा रिएक्शन एक इंटरेस्टिंग तरीके से, ठीक है। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। हमारे वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।